हाई अव्रिवान वेलकम बैक टो माई चैनल तो आज इस्टी स्टाइल आलू टिक्की की रेसिपी में शेयर कर रही हूं एकदम पॉफेक्ट और टेस्ट में बहुत ही मज़ेदार के आलू टिक्की हम घर पे बनाएंगे तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को तो सबसे पहले हम इसके मटर तियार करेंगे यानि छोले मटर वाले छोले जो होते न वह बनाएंगे जो आलू टिक्की के साथ बहुत अच्छे लगते हैं तो मटर को ओवरनेट सो करने के बाद इसे प्रेशर कूकर में डालेंगे दो गलास पानी के साथ और साथ में लमक और हल्दी पाउडर और करीब 3-4 विसल के साथ इसको बॉइल कर लेते हैं थोड़े से यह मशी होने चाहिए तो तीन विसल में बहुत अच्छे से बॉइल हो चुका है तो बस इतना ही इसी तरह से हमें इसे बॉइल करना है थोड़े से जसे बताया मशी होने चाहिए और अभी चले इसको बनाना शुरू करते हैं कडाई में डालेंगे एक चम्मच के करीब और इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हींग उसके बाद इसमें डाल देंगे एक टमाटर बारिक चॉप किया हुआ और इसे अच्छे से पका लेते हैं जब टमाटर थोड़ी से पक जा इसमें कुछ मसाले जाएंगे वही रेगुलर मसाले दनिया पाउडर जीरा पाउडर गरम मसाला हल्दी और नमक नमक बॉयल करते वगत हमने डाला था तो थोड़ा सा नमक उसके हिसाब से अजस्ट करेंगे और इस अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब इसमें डाल देंगे प्रेवी वाला नहीं बनाना है कुछ इस तरह से जैसे आप कंसिस्टेंसी यहां पर देख रहे हैं इसी तरीके से त्यार करना है तो यह मतर हमारी बनकर तयार हो चुकी है अब चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के तरफ तो आलू टिक्की को सर्फ करने के लिए हमें मीठी दही बनाना है तो यह माने लिया है ठिक कर्ड घर पे ही मैंने इसे जमाया था और करीब दो बड़ा चम्मज है इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी चीनी मीठा दही होता है वो हमें बनाना है पिसी हुए चीनी का भी इस्तमाल कर सकते है आप रेगुलर शुगर जो होती है उसका अच्छे से मिक्स कर लेते हैं चीनी जब इसमें मिक्स हो जाए इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसकी कंसिस्टेंसी को एजस्ट करेंगे थोड़ा गाड़ा दही ही बनाना है तो थोड़ा सा पानी डाल दी है मैंने करीब दो चम्मज के जितना और इसे मिक्स कर लेते है त कोई कुछ इस तरह से यह दही हमारा तयार होना चाहिए तिक्की को बनाने के लिए आलू को ओवर बॉइल नहीं करना है सिर्फ दो विसल लगानी है उसके बाद छील कर हम इसे फ्रिज में रग देंगे करिब 2-3 घंटे के लिए फिर मैंने इसको ग्रेट कर लिया यानि थोड़ा तो कॉफ्लौर देखी नहीं यूज करना है कॉँस्तार्च यूज करना है जिसे अर योड भोला जाता है और टिक्की बनाने के लिए हाँ आर योड का ही स्तrió माल होता है वह थोड़ा सा उसको मैश कर दिया है, ठंडा होने पर इसमें थोड़ा मैश पनीर मैने अड़ कर दिया है, आप जने की दाल की भी स्टफिंग बना सकते हैं, अगर आपको इस स्टफिंग की डिटेल वीडियो चाहिए, तो आप मुझे कोमेंट करिए, इसका एक शॉर्ट वी तो आप यह स्टेप कर सकते हैं सिर्फ इस तरह से आप टिक्किया मना लिए विदाउट स्टफिंग और इस तरह से गोल-गोल टिक्किया बनाएंगे तो इसको अभी फ्लैट नहीं करेंगे क्यूंकि जब हम इसको सेखेंगे तब हम सेख टेवर्गति इसको क्रिस्पी करके फ स्टाफिंग यह टिके मना कर हमने तयार कर लिया है आप चाहें तो इसको बना कर इस तरह ऐसे फ्रिज में रख दीजिए और जब आपको सर्व करना हो तभी आप सेखें तभी पर डालेंगे ओईल और इसे थोड़ा सा गरम होने देते हैं और फिर लो टू मीडियूम फ्लेम पर हम एक करके टिक्कियों को सेख लेंगे यहाँ पर जो मैंने दवा लिया है काफी बड़ा है तो सारी टिक्कियों को मैं एक साथ सेख सकती हूँ अगर आप छोटा दवा यूज कर रहे हैं तो दो बैच में उसको सेख सकते हैं दो सकते हो कि इसकती है बड़ इसके सब्सका लाळा को मैं कर दिक्कित छोस्चोः अल्स कर को से लोगने दिसख सकते हैं तो गैस की फ्लेम को एकदम लो रखा है और जब थोड़े से एक तरफ से सिख जाएं तो हम इसको एक करके पलट देंगे इनको देखें बहुत जादा करारा करने के लिए आप इसको बारी बारी से पलटते रहें और थोड़े से गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी हो जाएं त ताकि यह जले नहीं और हमने फ्लेम को एकदम लो रखना है तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है गोल्डन और काफी क्रिस्पी भी हो गए है यह तो इसी तरीके से इनको सेक लेते हैं इस तरह से हमें इनको टरन करना है ताकि हर दरफ से क्रिस्पी हो जाए और थोड़ा सान अब स्पैचुला को इस तरह से देखिए प्रेस करते रहेंगे प्रेस करने से यह अंदर से भी स जो टिक्किया एकदम सिख के तयार हो चुकी है पहले उसको तवे से बाहर निकाल लेते हैं और बारी-बारी करके इसी तरीके से सेख कर हम सर्फ करते रहेंगे तो गरम-गरम आलू की टिक्किया ही अच्छे लगती है तो यह देखे जैसे स्टीट स्टाइल में ही बना रहे है यह रेसिपी तो उसकी सर्विंग भी हम बिलकुल वैसे ही करेंगे तो चलिए अब इसको सर्फ करते हैं और यह बहुत क्रिस्पी बने आए यह देखे तो सबसे पहले हम इसके उपर डालेंगे मटर वाले छोले फिर इसके उपर हम डालेंगे मीठा दही अब इसके उपर हम डालेंगे इमली की चटनी खटी मीटी इसकी रेसिपी मैंने लास्ट वीडियो में शेयर किया है और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेंशन कर दूँगी तो आप वहां से यह खटी मीटी आपको अगरेने जर्रेर चटनी की रेसिपी को चेक कर सकते हैं यह तक तरिवा धनिये की चटनी है इसकी भी रेसिपी मेरे शॉट वीड오 में है तो आप वहां से हैं इसको बड़ कर अपको यह चटनी को बार चाइबम करें पिर इसको पर हम डालेंगे भूना हुगा जीरा मसाला अगर आपको प्याज पसंद है तो आप उपर से प्याज की गानिशिंग कर सकते हैं इसके उपर थोड़ी सी लाल मिर्श मेने डाला है और यह हमारी आलू टिक की चाट बनकर रेटी है तो आप यह ट्राइ करिए होली पर अपने गेस्ट के लिए आप यह रेसिपी बना सकते हैं और घर की बनी हुई हर रेसिपी बहुत अची बनती है और बहुत टीस्टी भी होती है तो होली पर तेयार करें या किसी भी फेस्टिवल पर या कभी भी आप इसे बना कर खा सकते है I hope आपको ये वीडियो पसंदाई होगी अची लगी है तो प्लीज इसको लाइक करें शेयर करें फैमली और फ्रेंज के साथ फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई एंड टेक केर